मुझा करने में कफी मदद करती है आप इसको कभी भी बनागर खा सकते हो और बच्चों को कफी पसंद आने वाला है तो चलिए मैं आज आपके साथ में शेयर करती हूँ स्वीट कॉन स्पाइसी रेसिपी और मैंने ये ले लिया है कड़ाई और कड़ाई में मैंने डाल दी है दो ग्लास पानी के और फिर मैंने लिये डाल दिया है कॉन जो की आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा और फिर इसको लगा दिया है एक बॉयल और अच्छे से ठंडे पानी से इसको वाश कर लिया है और यहाँ पर मैंने लिया है कि या है यख अवना दों और सबस्क्राइब दो पार गोल अच्छे से निकां था तक तक होग्याल किया होग्याग कोश्याग कुछ मसाले जो कि काला नमत है चाट बेडेन, जा नमक श Independence बातर आप दी है पीनों को अच्छे से डाल दूँगी आप इसमें चाहो तो गाजर भी डाल सकते हो विल्कुल बारिक करके सिम्ला मिर्ची भी एड़ कर सकते हो और फिर मैं डाल दूँगी धनिया पत्ती और थोड़ा समय बचा लिया था जानिश करने के लिए और अब डालेंगे मसाले तो मै लाल मिर्चा पाउडर अगर आप बच्ची के लिए बना रहे हो तो इसको अब गदिए और आप नारे हो तो डाल सकते हो यह आपन करता है और तो थोड़ा सा स्वाइस बनारीओ इसलिए मैंने लाल में चैड किया है और फिर मैं है इसमें डाल दूँगी चीज चीज से काफी यम्मी लग रही है ना लग रही है ना किस-किस के मुह में पानी आया मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना तो अब मैं डाल दूगी इसमें धनिया पती अच्छे से इसको गानिश कर दूगी ताकि चाट हमारी देखने में बहुत ही यम्मी और टेस्ट यह दोनों मैं इसमें एड किया था और उसे काफी अच्छा फ्लेवर आया था थोड़ा सा मतलब इटालियन लुक आ गया था तो आपको जरूर यह बताना है कि आज की मेरी रेसिवी कैसे लगी और आज की चाट आपको पसंद आई तो प्लीस लाइक जरूर करके जाईए औ न्यूग हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक बैल आइकन आता है उसको प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिशन आपको मिलता रहे और ऐसे ही मुझे प्यार सपोर्ट देते रही है तो बस मिलूँगी आपको एक अगले न्यूग वीडियो में तब तक लिए बाई बाई थैंक्यू फोर वाचिंग माई वीडियो